आप्पिल ने लंबे इंतजार के बाद आइफोन 6S और आइफोन 6 Plus को लॉंच कर दिया है। इसके फीचर्स की बात करें तो यह आप्पिल का अब तक का सबसे एडवांस्ट फोन है। पिछले आइफोन की मकाबले नए मॉडल सतर प्रतिशत यानी डेड़ गुना तेज है। आइफोन के ये मॉडल थोड़े पतले और भारी हैं। ग्राफिक्स की प्रोसेसिंग स्पीड 90 प्रतिशत तक तेज है। दोनों फोन का सबसे खास फीचर है 3D टच। ये फीचर तीन अलग अलग टच लेविल टच, प्रेस और डीप प्रेस के बीच अंतर कर सकता है। इसमें टच रिस्पॉंस टाइम कम होगा और एप्स और तेज होंगे। यतना प्रेशर उतना काम। जैसे होम स्क्रीन पर फेस्बुक आइकन को 3D टच करने पर एप खोले बिना अपडेट पोस्ट कर सकते हैं। स्क्रीन की बात की जाए तो 6S में 4.7 इंच और 6S प्लस में 5.5 इंच की स्क्रीन है। इन में 12 मेगा पिक्सल का में कैमरा और 5 मेगा पिक्सल का फ्रेंट कैमरा है। दोनों स्मार्टफोन में A9 64-bit प्रोसेसर है जो मजूदा प्रोसेसर से 70 प्रतिश्यत तेज है। फोन 16GB, 64GB और 128GB वेरियंट में मिलेंगे। हलंकि एपल ने भारत में लॉंच के जाने और कीमत के बारे में कोई जानकारी नहीं दी है। इन दोने स्मार्टफोन के साथ एपल ने सबसे बड़ा और सबसे तेज आईपेड प्रो, एपल वाच और एपल टीवी भी लॉंच किये हैं।